Hello everyone, welcomes to all in Khans Academy. आज का जो हमारा टॉपिक है फाउंडेशन ऑफ नर्सिंग में से splints and traction. Splints and traction दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। जब हम अगर बात करें फ्रैक्चर के बारे में, जनरली हम इसके बारे में थोड़ा डिटेल में आगे बात करेंगे, लेकिन फिलहाल इतना सा ध्यान रखिए, जब कभी भी एक बोन का क्या होता है, फ्रैक्चर होता है, तो उसका ट्रीटमेंट जब हम करते हैं, उसका जो मैनेजमेंट करते हैं, उसके अंदर चार प्रोसेस होती है। सबसे पहले हमें क्या करना होता है, जिस बोन का फ्रैक्चर हुआ है उसका सबसे पहले रिडक्शन करना होता है। सेकंड, हमें रिडक्शन बोले तो उसको अलाइनमेंट में लाना होता है। फिर हमें उसका फिक्सेशन करना होता है। फिक्सेशन के बाद उसको Traction प्रोवाइड करवाना पड़ता है, Traction या आप splints बोल सकते हैं। और उसके बाद में उसका क्या किया जाता है, कास्ट किया जाता है, जो प्लास्टर किया जाता है। इस तरह से ये पूरी क्या होती है प्रोसेस आपकी चलती है फ्रैक्चर के बाद में। तो उसी में से एक हमारा टॉपिक है फ्रैक्चर, splints and फ्रैक्शन के बारे में, जो कि बॉडी के अलाइनमेंट को, जो बोन है उसके अलाइनमेंट को, उसकी पोजीशन को सही रखने के लिए क्या किया जाता है, यूज में लिया जाता है। तो सबसे पहले हेडिंग लगाइएगा splints. सबसे पहले हेडिंग लगाइएगा क्या कि splints क्या होते हैं। तो अगर हम splints की बात करें, जब अगर हम ये एक हमने जनरल बात की फ्रैक्चर के बाद में क्या सिचुएशन होती है, हम बात करें splints के बारे में, तो जनरली बोला जाता है कि आपका splints क्या होता है, टेम्परेरी, टेम्परेरी सपोर्टिव डिवाइस होती है, टेम्परेरी सपोर्टिव, सपोर्टिव डिवाइस होती है, जो कि क्या करती है, सपोर्ट या सपोर्ट प्रोवाइड करवाती है, जो कि सपोर्ट प्रोवाइड करवाती है इंजर्ड पार्ट को। किसको? इंजर्ड पार्ट को, इंजर्ड पार्ट को सपोर्ट प्रोवाइड करवाती है। अब इसके मेन पर्पस क्या होते हैं, अगर मैं बात करूं splints के पर्पस के बारे में, तो स्प्लिंट के जो पर्पस होते हैं वो इसलिए यूज में लिया जाता है, हमें उस बोन को, उस पार्ट को क्या करके रखना है, इमोबिलाइज करके रखना है, कोई उसमें मूवमेंट ना हो। दूसरा हम बोल सकते हैं कि हमें क्या करना है, रिड्यूस करना है पेन को। प्राइमरी तो क्या है ये है, उसके अलावा हमें रिड्यूस करना है पेन को। उसके अलावा हम बोल सकते हैं क्या, prevention from further complication, prevention from further complication, further complication. और लास्ट हम बोल सकते हैं क्या, आप बोल सकते हैं कि यहाँ पे इसके हम क्या करें, Traction यूज कर सक पाए, ठीक है, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, splints का यूज लेते हैं। तो ये सारे क्या होते हैं यहाँ पे पर्पस होते हैं splints के, क्यों के यूज किए ले जाते हैं। अब देखिए आपका जो splints होते हैं उसके अलग-अलग टाइप्स देखने को मिलते हैं। हम बात करें टाइप्स ऑफ splints की, तो टाइप्स ऑफ splints में सबसे पहले टाइप का जो splints आता है जिसे हम बोलते हैं क्या, इमरजेंसी, इमरजेंसी स्प्लिंट ये क्या होता है, देखो जब कभी भी बंदे का हाथ या पैर फ्रैक्चर हो जाता है तो हम लोग बोलते हैं कि आप अपने बॉडी से, अपने शरीर से क्या हो उसको ढंग से लगा लीजिए, अच्छे से चिपका लीजिए, जिससे क्या हो उसके अंदर ज्यादा मोबिलाइजेशन ना हो। तो इमरजेंसी स्प्लिंट जब अगर हम बोलें कि अगर अपर आर्म का फ्रैक्चर है, मान लो अगर अपर आर्म का फ्रैक्चर है तो हम उस पर्सन को बोलते हैं कि भैया अपने हाथों को अपने शरीर से चिपका कर कर रख, यानी कि अपर आर्म के फ्रैक्चर के अंदर, अपर आर्म के फ्रैक्चर के अंदर जो स्प्लिंट होगा वो कौन होगा, हम बोल सकते हैं कि ट्रंक, हमारी खुद की जो ट्रंक है, जो चेस्ट या फिर जो बॉडी का धड़ वाला पार्ट है, वो एज ए इमरजेंसी स्प्लिंट काम करेगा। क्लियर है। अब लेकिन क्या हो, फ्रैक्चर हो लोअर लिम्ब का, लोअर लिम्ब का अगर क्या हो फ्रैक्चर हो, तो लोअर लिम्ब के फ्रैक्चर के अंदर कौन स्प्लिंट की तरह काम करेगा, तो हम बोल सकते हैं अदर लेग, जिस लेग का क्या हुआ है फ्रैक्चर हुआ है, उसके अलावा दूसरा जो अदर लेग है उसके साथ हम क्या करेंगे, पैरों को चिपका देंगे, जिससे उसका इमोबिलाइजेशन या उसका मोबिलाइजेशन ना हो। क्लियर है। देन इसके बाद में आपका सेकंड नंबर पे स्प्लिंट होता है स्ट्रेट स्प्लिंट। स्ट्रेट स्प्लिंट ये बड़ा ही कॉमन टाइप का होता है। इसका अगर मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं, ये इसमें जनरली क्या होता है, एक वुडन, एक वुडन रेक्टेंगल, रेक्टेंगल होता है, ठीक है, वुडन का रेक्टेंगल पार्ट होता है, जिसको क्या किया जाता है, कवर किया जाता है, कवर बाय गॉज, कवर किया जाता है उसके गोज से या फिर ड्रेसिंग से। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आपको बताऊं, जब छोटे बच्चों को कैनुला लगाते हैं तो जनरली अगर वो क्या करे, मूवमेंट ना करे, वो इधर उधर इमोबिलाइज ना हो, उसका हाथ, उसका कैनुला नहीं मिसप्लेस हो, तो हम लोग क्या करते हैं, उसके हाथों के नीचे ऐसे गत्ता लगा करके उसके ऊपर ड्रेसिंग कर देते हैं। तो जनरली वही एक तरीके से स्ट्रेट स्प्लिंट होता है। जैसे फॉर अगर मैं आपको डायग्राम दिखाना चाहूँ उसका, अगर मैं उसका डायग्राम आपको दिखाना चाहूँ तो ये देखिए, ये देखिएगा, ये एक एग्जाम्पल है किसका, स्ट्रेट स्प्लिंट का। ये देखिए वुडन पार्ट, ये आपका वुडन पार्ट, और ये देखिए ड्रेसिंग से क्या कर दिया गया है, कवर कर दिया गया है ना। तो ये आप बोल सकते हैं कि किसका एग्जांपल है, स्ट्रेट स्प्लिंट का एग्जांपल है। उसके अलावा मैं एक इमेज और अगर आपको दिखाना चाहूं, ये देखिए, ये देखिए छोटे बच्चे के अंदर जब कैनुला लगाया है, छोटे बच्चे के अंदर जब कैनुला लगाया है तो उसको क्या कर दिया गया है, उसके कैनुले को प्रॉपर तरीके से क्या कर दिया गया है, अटैच कर दिया गया है ताकि वो मोबिलाइज ना हो। तो ये आप देख सकते हैं कि ये भी एक तरीके का क्या है, आप दोनों का, ये दोनों ही क्या है, एक तरह से स्ट्रेट स्प्लिंट है, दोनों ही क्या है, स्ट्रेट स्प्लिंट है। I hope आप लोगों को ये इनकी क्या हो गई होगी, पहचान होगी होगी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद हम देखते हैं क्या, नेक्स्ट जो स्प्लिंट आता है हम बोलते हैं cervical collar, cervical collar, cervical collar. ये जनरली सर्वाइकल कॉलर यूज कहाँ किया जाता है, तो जनरली हम लोग किसके लिए, नेक के इमोबिलाइजेशन के लिए, नेक के इमोबिलाइजेशन के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, नेक या फिर सर्वाइकल कॉलर का यूज में लेते हैं। जनरली क्या हो, जब नेक पेन हो, ठीक है, जनरली कब, जब नेक पेन हो या हम बोल सकते हैं स्पाज्म हो, हो स्पाज्म ऑफ नेक मसल हो, उस टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, इनको यूज में लेते हैं। क्लियर है। अगर मैं इसका इमेज दिखाना चाहूं आप लोगों को, देखिएगा बहुत अच्छा सा डायग्राम मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। ये देखिए, ये क्या है, एक तरह से सर्वाइकल कॉलर है। इस तरह की इस डिवाइस को हम लोग क्या बोलते हैं, सर्वाइकल कॉलर। इसे हम बोलते हैं सर्वाइकल कॉलर। जब अगर स्पाज्म हो नेक मसल का या नेक पेन हो, एकदम से नेक स्टिफ हो गई है, स्टिफ हो गई है एकदम से, बहुत ज्यादा पेन है, तो आप क्या करते हैं, सर्वाइकल कॉलर वहां पे अप्लाई करते हैं। क्लियर है। I hope आप लोगों को ये भी समझ में आया होगा। अब जब आप इस तरह की चीजें, जब आप splints अप्लाई करते हैं तो उस टाइम पे आपको नर्सिंग केयर क्या देनी है, ये एक काफी अच्छा क्वेश्चन बनता है कि आपको नर्सिंग केयर के तौर पे आपको क्या-क्या चीजें करनी है। नर्सिंग केयर, नर्सिंग केयर के तौर पर आप क्या-क्या चीजें करेंगे, तो इसके लिए मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले तो हमें क्या करना है, आप बोल सकते हैं कि टाइट ना बांधे, टाइटनेस को क्या करना है, अवॉइड करना है, बहुत ज्यादा टाइट नहीं करना है कि ब्लड सप्लाई ही रुक जाए, इस चीज को क्या करना है, रोकना है। उसके अलावा आपको क्या करना है, स्किन केयर करनी है, आपको स्किन केयर करनी है। उसके अलावा आपको क्या करना है, चेक करनी है पल्स को, चेक पल्स कहां पे, at distal part, distal part पे आपको क्या करनी है, पल्स चेक करनी है कि आ, कहीं सर्कुलेशन तो नहीं रुक गया है, तो सर्कुलेशन को चेक करने के लिए to assess circulation, to assess circulation हमें क्या करना है, पल्स को चेक करना है। उसके अलावा अगर पेशेंट क्या कंप्लेन कर रहा है कि उसको क्या हो रहा है, टिंगलिंग हो रहा है या नंबनेस हो रहा है, तो आपको क्या करना है, अगर पेशेंट क्या कर रहा है, कंप्लेन कर रहा है।
पेशेंट कंप्लेन कर रहा है टिंगलिंग की, टिंगलिंग या फिर नंबनेस की, तो आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, just simply inform to doctor करना है, just simply inform to doctor. तो ये हमारा होता है क्या आपका स्प्लिंट किस किस टाइप के होते हैं और क्या क्या हमारे उसको अप्लाई करने में क्या हमारे नर्सिंग, क्या नर्सिंग केयर है और क्या हम लोगों को चीजों का ध्यान में रखना है। तो ये होता है हमारा क्या splints. नेक्स्ट, नेक्स्ट आप लोगों का जो टॉपिक है वो है Traction, वो है Traction. ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन आता है और जनरली इसका क्वेश्चन आने का जो चांसेस होता है वो होता है इमेज बेस का, है ना। तो इमेज देखते हुए ही हम लोग इसको कवर करेंगे। तो इसमें सबसे पहले हम लोग बोलते हैं कि भाई Traction होता क्या है। आप बोलते हैं मैकेनिकल, मैकेनिकल या फिर पुलिंग फोर्स होता है, ये मैकेनिकल या फिर पुलिंग फोर्स होता है। आखिर अब ये मैकेनिकल या फिर पुलिंग फोर्स क्यों लगा रहे हैं, क्यों खींच रहे हैं हम हड्डियों को, तो हम लोग किसके लिए करते हैं, तो हम ये इसलिए करते हैं कि ताकि इंजर्ड पार्ट की क्या हो, to align, to align the injured part, injured part या फिर आप बोल सकते हैं कि जो फ्रैक्चर है वो जो पार्ट है उसको क्या किया जाए, प्रॉपर अलाइनमेंट में लाया जा सके, इसलिए हम लोग क्या करते हैं वहां पे Traction देते हैं। और जो ये मैकेनिकल या फिर पुलिंग फोर्स लगाते हैं ये किस डायरेक्शन में लगाते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। तो डायरेक्शन इसकी क्या होती है हमेशा opposite to, opposite to, opposite to injury, injury या फिर और फ्रैक्चर। जिस बोन का फ्रैक्चर हुआ है उससे अपोजिट डायरेक्शन में हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे पुलिंग या फिर मैकेनिकल फोर्स लगाना है। अब इस Traction के पर्पस क्या-क्या होते हैं, इस Traction के पर्पस क्या-क्या होते हैं, अगर हम उनकी बात करें, पर्पस की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे जो इसका पर्पस होता है वो यही होता है क्या, जो फ्रैक्चर बोन है उसका इमोबिलाइजेशन, उसका इमोबिलाइजेशन ये हमारा होता है पहला पर्पस। सेकंड पर्पस यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, reduce the pain, reduce the pain. तीसरा पर्पस की अगर हम बात करें यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, वो ये देखने को मिलता है, आप बोल सकते हैं कि अलाइनमेंट, अलाइनमेंट रिस्टोर। आप बोन का अलाइनमेंट क्या कर सकते हैं, रिस्टोर कर सकते हैं, फ्रैक्चर्ड बोन का अलाइनमेंट रिस्टोर कर सकते हैं। हम बोल सकते हैं क्या, restore maximum functioning, restore maximum functioning, maximum functioning, ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा हम लोग क्या करते हैं, restore the length of bone, Restore the length of bone, length of bone. तो ये क्या होते हैं, कुछ कुछ यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलते हैं, इसके पर्पस देखने को मिलते हैं। अब हम बात करते हैं टाइप्स की, कि आपके जो ट्रैक्शंस होते हैं वो कितने टाइप्स के देखने को मिलते हैं। तो हम टाइप्स की जब बात करते हैं तो यहाँ पे आपके Traction मेनली दो टाइप के देखने को मिलते हैं। एक तो होते हैं आपके स्किन Traction, स्किन Traction जो कि कहाँ लगाए जाते हैं, स्किन के ऊपर ही लगाए जाते हैं। और दूसरे होते हैं क्या, स्केलेटल Traction, जो कि स्केलेटन के अंदर, बोन के अंदर फिट करके फिर अप्लाई किए जाते हैं। जनरली इनमें जो मेजर आपको चीजें देखने को मिलेंगी उनके एग्जाम्पल्स और इनके थोड़ा सा वेट के ऊपर फर्क पे, है ना। ये डायरेक्टली कहाँ अप्लाई किया जाता है, स्किन पे, नाम से पता चल रहा है। ये कहाँ अप्लाई किया जाता है, बोन पे अप्लाई किया जाता है। इसका जो वेट होता है लिमिट, अगर हम इसके वेट लिमिट की बात करें तो बोला जाता है कि आप यहाँ पे फाइव टू टेन पाउंड तक, कितना, फाइव टू टेन पाउंड तक क्या कर सकते हैं यहाँ पे आप लोग यूज में ले सकते हैं। Is that clear? और वहीं अगर हम बात करें स्केलेटल Traction के अंदर तो यहाँ पर जो वेट लिमिट है वो आपको देखने को मिलती है कितनी, ten to fourteen pound, ten to forty pound ये होती है यहाँ पे लिमिट। जनरली आपके टू पॉइंट टू पौंड इक्वल होते हैं किसके, वन केजी के। टू पॉइंट टू पौंड क्या होते हैं, वन केजी के इक्वल होते हैं। तो आप अपने आप से क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। ये मेजर यहाँ पे डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। और अगर हम अब मैं एग्जांपल करूं, मैं आपको कि मैं अब स्किन ट्रैक्शंस के एग्जांपल्स बताऊंगा। अब मैं आपको स्किन Traction के एग्जांपल्स की मैं अगर बात करूं तो उसमें सबसे पहला एग्जांपल आता है और बहुत ही फेमस एग्जांपल जिसका नाम है क्या, बक्स Traction. बक्स Traction. अब हम बात करते हैं कि आखिर बक्स Traction दिखता कैसा है। अगर हम ये देख लेंगे तो आपको बहुत सारी चीजें यहाँ पे क्या है ऑलरेडी पता चल जाएंगी कि बक्स Traction कहां कहां और कैसे यूज में लिया जाता है। तो बक्स Traction का इमेज देखिएगा। हम्म, हम्म, इसे हम लोग बोल सकते हैं क्या कि ये एक तरह से बक्स Traction है कि पांव को क्या है आउटर डायरेक्शन की तरफ क्या किया गया है, खींचा गया है, ठीक है। और जनरली ये किस लिए यूज में लिया जाता है, हम बोल सकते हैं कि अगर उस बंदे को क्या हुआ है, हिप फ्रैक्चर हुआ है। जनरली किसमें, हिप फ्रैक्चर के अंदर हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। कहां पे, हिप फ्रैक्चर के अंदर इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। उसके अलावा हम इसका यूज कहां कर सकते हैं, लोअर बैक पेन में भी यूज में ले सकते हैं। अगर बंदे को लोअर बैक पेन है तो भी आप ये वाला Traction यूज में ले सकते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं फीमर फ्रैक्चर में भी आप इसको यूज में ले सकते हैं।
फीमर फ्रैक्चर में भी आप लोग इसे यूज में ले सकते हैं। ये होता है आपका क्या, बक्स Traction. आई होप आप लोगों को ये समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट की अगर हम बात करें, बक्स Traction के बाद में जो सेकंड Traction यहाँ पे देखने को मिलता है उसका नाम होता है क्या, नाम लिखिएगा ब्रायंट Traction. ब्रायंट Traction. अभी ब्रायंट Traction कैसा दिखाई देता है इसके बारे में अगर हम बात करें, इमेज देखिएगा, ब्रायंट Traction किस तरह से देखने को मिलता है। जनरली आप बोल सकते हैं क्या, जो आपका इमेज है, नहीं एक सेकंड रुकिएगा, आई थिंक इमेज डाउनलोड नहीं हो पाई, हाँ हो गई। ये देखिए, ये होता है आपका क्या, ब्रायंट Traction, ये जिसे गैलोज Traction के नाम से भी जानते हैं। जनरली देखिए बच्चे का ये जो हिप वाला पार्ट है, जनरली ये कितना बोला जाता है कि आ, कुछ डिग्रीज तक इसको क्या किया जाता है, ऊपर उठाया जाता है। जनरली हम बोल सकते हैं कि 15 डिग्री एंगल तक क्या होता है, ये उठा हुआ होता है, और ये वाला एंगल जो बनता है वो कितना होता है, 90 डिग्री एंगल होता है, है ना। तो इस तरह से पोजीशन में अगर बच्चे को क्या किया, प्लेस किया जाता है, तो हम उसे बोलते हैं क्या कि ब्रायंट, हम उसे बोलते हैं ब्रायंट Traction. आई होप आप लोगों को ये भी समझ में आया होगा। और ये कहाँ पर यूज किया जाता है जनरली, ये जनरली जो यूज किया जाता है वो छह साल से छोटे बच्चों पे किया जाता है, और फीमर और हिप फ्रैक्चर के अंदर, जनरली फीमर या फिर हिप फ्रैक्चर, इनके जनरली इमेज बेस्ड क्वेश्चन ही बनेंगे तो चिंता मत कीजिएगा। फीमर या फिर हिप फ्रैक्चर के अंदर इसका यूज में लिया जाता है, ठीक है। दोनों के दोनों टांगों को ऊपर उठा करके क्या किया जाता है, वर्टिकल डायरेक्शन में उठा, ये ऐसे ऊपर की तरफ क्या कर दिया जाता है, उठा दिया जाता है, ठीक है, वर्टिकल डायरेक्शन में 90 डिग्री के कोन पे। नेक्स्ट देखिएगा सी है, देन उसके बाद में रसल Traction. रसल Traction, ये देखिए रसल Traction भी क्या है, इजी है, इसमें भी कुछ ज्यादा नहीं। इमेज देखिएगा रसल Traction का। रसल Traction पढ़ने से पहले थोड़ा ये देखिए, अगर मैं आपको दो स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं कि आपको क्या क्या स्ट्रक्चर देखने को मिलती है एक बोन के अंदर, तो देखिए ये देखो, ये वाला पार्ट, ये वाला जो पार्ट है ये दोनों का हेड है, दोनों का क्या है, हेड है। यहाँ इसे जो ह्यूमरस के अंदर बोला जाता है ग्रेटर ट्यूबरकल एंड फीमर में बोला जाता है ग्रेटर ट्रोकेंटर। ये इनके कॉन्डाइल वाले पार्ट, नीचे वाले पार्ट, और ये जो ऊपर, ये जो मेन बॉडी है इसे हम लोग बोलते हैं क्या, शाफ्ट। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, शाफ्ट बोलते हैं। I hope आपको ये पार्ट ध्यान में रहेंगे बोन के। तो अब देखिए रसल Traction की अगर हम बात करें, अगर हम रसल Traction की अगर हम बात करें तो इमेज देखिएगा, ये देखिए रसल Traction में क्या है, रसल Traction में क्या किया गया है, बक्स Traction और रसल Traction में क्या है, इसमें आउटवर्ड फोर्स भी है, आउटवर्ड फोर्स भी है और अपवर्ड फोर्स भी यहाँ पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जनरली ये कहां पर यूज किया जाता है, fracture of, fracture of shaft of, shaft of femur, femur की शाफ्ट की अगर क्या हो यहाँ पे अगर फ्रैक्चर हो तो ये वाला, अ, आपका पोजीशन या फिर आप बोल सकते हो ये वाला Traction यूज में लिया जाता है। इसमें क्या कर दिए जाते हैं, बोथ लेग्स को क्या कर देता है, बोथ लेग्स को एलिवेटेड कर दिया जाता है, both legs elevated at 45 degree degree at 45 degree. Then आप बोल सकते हैं कि जनरली टीबिया या फिर फिबुला के फ्रैक्चर में भी यूज में लिया जा सकता है। ये वाला देखिएगा रसल Traction के अंदर यहाँ से पांव के बीच में ये 45 डिग्री बना दिया गया और ये यहाँ पे स्ट्रेट करके इधर की तरफ भी फोर्स लगा दिया गया। तो ये होते हैं आपके रसल फ्रैक्चर। नाम याद रखिएगा। देखिए तीनों, अ, सबसे पहले है बक्स Traction, सेकंड है Bryant Traction and the last one is Russell Traction. BBR trick बन गई क्या, BBR as skin Traction. Next हम बात करेंगे स्केलेटल Traction के बारे में। नेक्स्ट जो बात होगी वो होगी स्केलेटल Traction के बारे में। स्केलेटल Traction में अगर हम नाम याद रखना चाहें तो सबसे पहला Traction यहाँ पे जो आपको देखने को मिलेगा कौन सा, आ, हम बोल सकते हैं जनरली स्केलेटल Traction में होता क्या है, हम लोग, अ, बोन के अंदर हम लोग क्या करते हैं वहां पे, अ, एंटर कर जाते हैं ना, हम लोग क्या करते हैं बोन के अंदर क्या करते हैं वहां पे एंटर कर जाते हैं। एक सेकंड रुकिएगा, थोड़ा सा, अ, पेंसिल I think discharge हो गई है, है ना, इसको हम लोग चार्ज लगा लेते हैं दो मिनट के लिए।
तो यहाँ पे देखिए स्केलेटल Traction में होता क्या है, अगर मैं बताऊं आपको तो स्केलेटल Traction में बोन के अंदर क्या कर दिया जाता है, इंजेक्ट कर दिया जाता है, छोटे से पार्ट को स्क्रू के थ्रू क्या कर दिया जाता है, उसको इंसर्ट कर दिया जाता है। तो इस तरह से क्या देखने को मिलता है आपको, यहाँ पे इसका प्लेसमेंट देखने को मिलता है। अब इसका इमेज देखिएगा, अगर हम इसके इमेज की बात करें, इसके अंदर सबसे पहला जो Traction देखने को मिलता है उसका नाम होता है हालो Traction. सबसे पहला Traction है हालो Traction, हालो Traction. और इसका इमेज देखिएगा, ये वाला, ये देखिए किस तरह से बोन के अंदर क्या कर दिया गया है, किस तरह से ये देखिए बोन के अंदर स्क्रू कर दिया गया है, ये देखिए स्क्रू फिट कर दिया गया है और अब इसको क्या कर दिया गया, इमोबिलाइज कर दिया गया है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। जनरली अगर सर्वाइकल स्पाइन का, सर्वाइकल स्पाइन का कोई भी फ्रैक्चर होता है, सर्वाइकल स्पाइन का कोई भी फ्रैक्चर होता है तो उसमें ये यूज में लिया जाता है। Then इसके बाद में ये पहचान पहचान ले लीजिए हालो Traction के बारे में। Then इसके बाद जो Traction यूज में लिया जाता है उसका नाम होता है क्या, क्रच फील्ड टोंग। दूसरा Traction है क्या, क्रच फील्ड टोंग। अभी क्रच फील्ड टोंग के अंदर क्या होता है, ये देखिए इसका इमेज भी देखेंगे हम लोग, ये देखिए ये वाला है, ये जनरली इसे हम लोग बोलते हैं क्या, क्रच फील्ड टोंग। और इसकी अगर इसकी स्ट्रक्चर, इक्विपमेंट की स्ट्रक्चर देखना चाहें तो कुछ इस तरह से दिखाई देता है। इसे हम लोग बोलते हैं क्या, क्रच फील्ड टोंग बोलते हैं। इस तरह से हेड में क्या कर दिया जाता है, अप्लाई कर दिया जाता है, है ना। इसे हम लोग सर्वाइकल टोंग के नाम से भी जानते हैं, हम लोग इसे सर्वाइकल टोंग के नाम से भी जानते हैं, हम लोग इसे सर्वाइकल टोंग के नाम से भी जानते हैं। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद अगर हम बात करें, उसके बाद में कुछ स्पेशल ट्रैक्शंस देखने को मिलते हैं, कुछ स्पेशल Traction देखने को मिलते हैं। मैं उनके आपको नाम भी लिखाऊंगा और उनका इमेज भी आप लोगों को दिखाऊंगा। स्पेशल ट्रैक्शंस आखिर कौन कौन से हैं। स्पेशल Traction में सबसे पहले आता है, आपको खुद ही देखिए आप नाम दे पाएंगे इसको, ये देखिए स्केलेटल Traction का ही टाइप है एक तरह से।
देखिए एक तो 90 डिग्री ये बना, एक तो 90 डिग्री ये बना और एक 90 डिग्री ये बना, ठीक है। और इसी के बेसिस पे इसका नामकरण किया गया और इसको किस नाम से जाना जाता है, इसको 90-90 Traction के नाम से भी जानते हैं, 90-90 Traction के नाम से भी जानते हैं। देखिए नाम के अकॉर्डिंग ही है एकदम इसका स्ट्रक्चर भी, आराम से पहचान जाओगे। जनरली अगर क्या हो, fracture of shaft of femur, generally अगर बीच में से आपकी फीमर, फीमर टूट जाए, बीच में से अगर आपकी क्या हो फीमर टूट जाए तो आपको ये वाला Traction देना पड़ेगा। क्लियर है। नेक्स्ट होता है आपका Traction डनलप Traction. नेक्स्ट जो Traction होता है वो होता है डनलप Traction. ये डनलप Traction कैसा होता है, ये बड़ा ही अच्छा है। ये जनरली जो चीज आपने पांव के साथ की थी 90-90 के अंदर, वही चीज किसके साथ कर देनी है, हाथों के साथ कर देनी है। यानी कि जो आपका ये वाला Traction है, आपका जो इमेज कहाँ गया, आ, हम्म, ये वाला, ये देखिए, ये आपके देखिए हाथों के साथ जब इस तरह से 90 डिग्री का कोण बनाया जाए, देखो एक तो ये बन रहा है, एक तो यहाँ पे भी बन रहा है और एक यहाँ पे भी बन रहा है। इससे हम लोग जनरली किस नाम से, डनलप फ्रैक्चर के नाम से जानते हैं। जनरली अगर यहाँ पे क्या सुप्राकोंडाइल या फिर ह्यूमरस का फ्रैक्चर, ह्यूमरस, ह्यूमरस या फिर सुप्रा कोंडाइल, कोंडाइल जो नीचे वाला पार्ट था ना, यानी ये ब्रो-, ये अगर बोन हो गई, अगर इस पार्ट का क्या हो गया, फ्रैक्चर हो गया है, तो उस केस में आप लोगों को यानी कि इधर की तरफ कुछ कुछ फ्रैक्चर अगर देखने को मिलता है तो आपको ये पोजीशन या फिर ये वाला Traction देना पड़ता है। एक वेट इस तरफ दे रहे हैं और एक वेट ऊपर की तरफ से। देखिए इमेज बेस ही क्वेश्चन बनेगा, ज्यादातर बनेगा तो इसका इंपॉर्टेंट, तो उस पर गौर कीजिएगा बस। क्लियर है। डनलप Traction के बाद में एक आता है आपका balance suspension, balance suspension, balance suspension Traction. अभी जो बैलेंस सस्पेंशन Traction है इसका इमेज देखिएगा, इसका बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड होता है ना, ये दिखने में भी कॉम्प्लिकेटेड है और इसको लगाना भी, लगाना उससे भी बड़ा, उससे ज्यादा कॉम्प्लिकेशन का मामला है, है ना। तो ये देखिए इस तरह से कुछ लगाया जाता है, ये देखिए इतने सारे वेट है, मीन्स, अ, फॉरवर्ड वेट भी है, अपवर्ड भी है, बैकवर्ड भी है, हर तरह से यहाँ पे क्या आपको बहुत सारे फोर्सेस लगाने के पड़ रहे हैं इसको बैलेंस करने के लिए, ठीक है। ये कहते हैं हम लोग वेरी टिपिकल होता है, वेरी टिपिकल, बहुत ही टिपिकल टाइप ऑफ Traction है। और जनरली ये किसमें, अगर अडल्ट फीमर, अडल्ट के अंदर फीमर के फ्रैक्चर में, अडल्ट पेशेंट के अंदर फीमर फ्रैक्चर, फीमर फ्रैक्चर के अंदर क्या है ये वाला जो Traction है वो यूज में लिया जाता है। I hope आपको ये बैलेंस सस्पेंशन भी समझ में आया होगा। Then इसके बाद में होता है आप लोगों का हेड हॉल्टर। हेड हॉल्टर ये भी बड़ा अच्छा है। हेड हॉल्टर देखिएगा, हेड हॉल्टर ये देखिए, हेड हॉल्टर दो कंडीशन में आ सकते हैं, या तो अगर सिटिंग पोजीशन में, ये देखिए ये किस पोजीशन में, सिटिंग पोजीशन में, और इसके अलावा ये आपका सेमी फाउलर या फिर लाइंग पोजीशन के अंदर भी आपको देखने को मिल सकता है। ये देखिए दोनों कंडीशन पॉसिबल है। ये भी आपका क्या है, हेड हॉल्टर है और ये भी हेड हॉल्टर है। ये है सिटिंग पोजीशन में, ये है सिटिंग पोजीशन में, ये है सुपाइन पोजीशन में। इसके अलावा ये सेमी फाउलर में भी होता है, हम बोल सकते हैं क्या सेमी फाउलर में भी ये वाला Traction लगा दिया जाता है। कौन सा आपका हेड हॉल्टर, ठीक है। जनरली यहाँ पे स्किन ही यूज में ली जाती है, यहाँ पे कुछ भी ऐसा कुछ बोन्स के अंदर कुछ भी नहीं किया गया है, स्किन के ऊपर ही क्या किया गया है, अप्लाई किया गया है। फर्स्ट प्रायोरिटी हमेशा किसको रखनी है, फर्स्ट प्रायोरिटी हमेशा यहाँ पे सिटिंग को रखनी है। सेकंड आप लोग किसको दे सकते हैं, सेमी फाउलर को दे सकते हैं। थर्ड आप सुपाइन को दे सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको ये वाला Traction देना है तो आपको फर्स्ट प्रायोरिटी रखना है भाई सिटिंग के अंदर आप पेशेंट को रखेंगे। I hope आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट इसके बाद अगर जो होता है, नेक्स्ट है आप लोगों का क्या, पेल्विक Traction. नेक्स्ट है आप लोगों का पेल्विक Traction. तो जो आपका पेल्विक Traction होता है वो एक तरह से स्किन Traction ही होता है, कुछ इस तरह से दिखाई देता है। ये देखिए, नहीं ये नहीं, पेल्विक Traction का अगर मैं आपको इमेज दिखाना चाहूं, ये देखिए, ये है पेल्विक Traction. बंदे को कहां से, बैक से क्या किया गया, बांधा गया और यहाँ पे वेट लटका दिया गया है। ये एक टाइप का क्या है, पेल्विक <clears throat> Traction है। ये जनरली किसमें आप लोग बोल सकते हैं, किसके अंदर आप बोल सकते हैं इसके अंदर यूज में लिया जा सकता है। जनरली ये बैक पेन के अंदर आप लोग यूज में ले सकते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं भाई स्पाइन का कुछ अगर अलाइनमेंट सेट करना है उसमें भी आप इसको क्या कर सकते हैं, यूज में ले सकते हैं। I hope आप लोगों को ये समझ में आया होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन एक कुछ एक पॉइंट ध्यान में रखना है आप लोगों को, पॉइंट ये ध्यान रखना है, जब कभी भी इस तरह से Traction आप अप्लाई करेंगे तो आपको ये चीजों पे ध्यान देना है कि वेट कभी भी जमीन पे ना लटके। Weight should not be touch, should not be touch the floor, should not be touch the floor. ऐसा ना हो कि जमीन में पड़ा है आपका वेट, ऐसा नहीं होना चाहिए, वरना प्रॉपर वेट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत ध्यान दिया जाता है भी कितना वेट रखना है, कैसे रखना है। तो अगर आपने अगर आपने इस तरह से ध्यान नहीं दिया और वेट अगर जमीन पे टच हो गया तो आपको वो लगाने का कोई सेंस नहीं रह जाएगा, ठीक है। उसके अलावा avoid change the position, avoid change in position, avoid change in position. Bar bar position change करेंगे तो आपका Traction भी क्या होगा, बार बार डिस्टर्ब होगा और इधर उधर हिलने के चांसेस ज्यादा हो जाएंगे, डिस्प्लेसमेंट के चांसेस ज्यादा हो जाएंगे, जिससे क्या हो सकता है उसका इफेक्ट या उसका जो पॉजिटिव इफेक्ट आना है वो खत्म हो सकता है। क्लियर है। उसके अलावा आपको क्या क्या ध्यान में रखना है, आपको इंपॉर्टेंट चीज ये ध्यान में रखनी है, आपको वेट के अंदर वेट के अंदर इंक्रीज या फिर डिक्रीज नहीं करना है without without doctor order, without doctor order, बिना डॉक्टर के परमिशन वेट ज्यादा या कम नहीं करना है। उसके अलावा आपको क्या करना है, आपको स्किन केयर प्रोवाइड करवानी है, आपको प्रॉपर स्किन केयर क्या करना है, प्रोवाइड करवाना है उस पेशेंट को। क्लियर है। उसके अलावा आपको क्या करना है, आपको दिन में अगर कौन सा स्केलेटल Traction है, अगर क्या है स्केलेटन Traction है, तो आप लोगों को दिन में दो बार, दिन में दो बार आपको क्या करना है, पिन साइट की क्या करनी है, केयर करनी है। आपको क्या करनी है, पिन साइट केयर करनी है, pin site care twice a day in skeletal traction. Clear है। उसके अलावा आपको क्या करना है, आपको ऑब्जर्व करना है लूजनेस या फिर अगर आपका क्या है स्किन स्केलेटल Traction है तो आपको देखना है स्क्रू अगर कोई लूज तो नहीं है या कोई बहुत ज्यादा टाइट तो नहीं है। ये सारी चीजें भी आपको क्या करनी है, ऑब्जर्व करनी है। अब ये जो आपका Traction आप लोग लगाते हैं, इस Traction की वजह से कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी देखने को मिल सकते हैं। और वो कॉम्प्लिकेशंस क्या देखने को मिलते हैं जनरली, तो आप लोगों को ध्यान देना है। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन यहाँ पे देखने को मिल सकता है, कंपार्टमेंट सिंड्रोम। कंपार्टमेंट सिंड्रोम, इसमें जनरली क्या होता है, जो आपकी मसल्स होती है उसकी क्या होती है, कुछ जो फेसियाज होते हैं, कुछ पार्ट होता है, वहां पे क्या देखने को मिलता है, नेक्रोसिस देखने को मिल सकता है। वहां पे क्या देखने को मिल सकता है, नेक्रोसिस देखने को मिल सकता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, कंपार्टमेंट सिंड्रोम बोलते हैं। इसमें अगर मैं साइन सिंड्रोम की बात करूं तो यहाँ पे आपको पी फोर या फोर पी देखने को मिलते हैं इसके साइन एंड सिम्टम में, जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है कंपार्टमेंट सिंड्रोम में। ये चार पी कौन से हैं, pain, pallor, pressure, pressure feel होता है, है ना। उसके अलावा आप बोल सकते हैं क्या, पैरास्थीसिया, पैरास्थीसिया। तो ये चार पी देखने को मिलते हैं किसके अंदर आपको, कंपार्टमेंट सिंड्रोम के अंदर। और अब इसके बाद में इसके अलावा आपको कौन सा क्या कॉम्प्लिकेशन देखने को मिल सकता है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म। पल्मोनरी एम्बोलिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। पल्मोनरी एम्बोलिज्म यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको देखने को मिल सकता है जनरली फीमर फ्रैक्चर में, most common in femur fracture, most common in femur fracture, है ना। तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। जनरली इसके क्या साइन एंड सिम्टम आते हैं, अगर मैं साइन एंड सिम्टम की बात करूं तो अर्ली जो आता है सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या देखने को मिल सकता है, पेशेंट के अंदर आपको चेस्ट पेन देखने को मिल सकता है। पल्मोनरी एम्बोलिज्म में क्या देखने को मिल सकता है, चेस्ट पेन। पेशेंट को एकदम से क्या हो गया, सडन चेस्ट पेन हो गया है, ठीक है। उसके अलावा आपको यहाँ पे शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ देखने को मिल सकता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ देखने को मिल सकता है, टेकिकार्डिया देखने को मिल सकता है, टेकाइकार्डिया देखने को मिल सकता है। उसके अलावा हाइपोटेंशन देखने को मिल सकता है। और जब आपको इस तरह की सिचुएशंस देखने को मिले तो आपका, आपका क्या नर्सिंग एक्शन बनता है, आपका क्या नर्सिंग एक्शन बनता है, आप क्या करेंगे, call to emergency team, call to emergency team या इन्फॉर्म टू डॉक्टर। आपको इतना ही करना है। ये आपको यहाँ पे थोड़े से कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल सकते हैं। I hope आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। ये हमारा कंप्लीट होता है क्या आपका Traction एंड splints. तो नेक्स्ट अगर वीडियो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम लोग। अगर वीडियो पसंद आए तो लोगों के साथ आप शेयर कीजिए, अपने कलीग्स के साथ, अपने मेट्स के साथ में, अपने जो वर्कर्स हैं <clears throat> आप अगर प्राइवेट प्राइवेट हॉस्पिटल्स में वर्किंग है तो आपके जो वर्कर्स हैं साथ वाले उनको भी ये वीडियोस शेयर कीजिए और जल्द से जल्द प्राइवेट कॉलेज को आप प्राइवेट हॉस्पिटल्स को छोड़ करके आप गवर्नमेंट के अंदर एज ए नर्सिंग ऑफिसर काम करें तो इससे ज़्यादा खुशी की बात क्या ही हो सकती है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक अच्छे से टॉपिक के साथ में। Thank you.